सो हेलो, मेरा नाम है अभिषेक और स्वागत करता हूं एक बार फिर आपके प्यारे चैनल JR College में, जो कि हमारा डेडिकेटेड चैनल है हमारे कॉलेज के बच्चों के लिए। सो, जैसा कि आपको पता है कि हमने इसमें ऑलरेडी एक फ्रेश बैच चालू किया है हमारे ट्वेल्थ स्टैंडर्ड के लिए, जिसका नाम क्या है वरदान बैच, और जिसमें मैं आपको बायोलॉजी पढ़ा रहा हूं, ठीक है, ट्वेल्थ स्टैंडर्ड की बायोलॉजी पढ़ा रहा हूं, जिसमें हमने ऑलरेडी हमारा जो फर्स्ट लेसन है जिसका नाम क्या है reproduction in lower and Higer Plants, यानी प्लांट्स के Reproduction की बातें हमने ऑलरेडी स्टार्ट कर रखी है, सही है, जिसमें मैंने आप लोग को ऑलरेडी पांच लेक्चर डिलीवर कर दिया है हमारे चैनल के ऊपर। तो अगर किसी बच्चे ने भी पिछले वीडियोस नहीं देखे होंगे तो जरूर से जाके देख लेना, उसमें मैंने आप लोग को बहुत सारे इंपॉर्टेंट टॉपिक्स एकदम इजीली समझाए हुए हैं, सही है। तो अगर नहीं देखा है तो जरूर से जाके देख लेना। आज हम लोग लेक्चर नंबर सिक्स में क्या सीखने वाले हैं, सीड के बारे में, कि कैसे सीड का फॉर्मेशन होगा और कैसे उस सीड के ऊपर आके चलकर फ्रूट का फॉर्मेशन होगा, ठीक है। ये सारी चीजें आज हम लोग डिस्कस करेंगे इस लेक्चर के अंदर, सही है। सो लेक्चर स्टार्ट करने से पहले आपको एक छोटी सी बात बताना चाहता हूं कि हमारा, अगर आपने JR Tutorials का एप्लीकेशन डाउनलोड नहीं किया होगा तो जरूर से डाउनलोड कर लेना। क्यों? क्योंकि इसके ऊपर आप लोग को नोट्स मिलने वाले हैं सारे के सारे, साथ ही साथ आप लोग को क्विजेस मिलेंगे, टेस्ट पेपर्स मिलेंगे, जिससे आपकी प्रिपरेशन में चार चांद लग जाएंगे, सही है। तो इसे जरूर से डाउनलोड कर लेना। और यदि आप मुझसे कनेक्ट होना चाहते हो, मुझसे कोई बातें करना चाहते हो, तो डायरेक्टली आप मेरे इंस्टाग्राम आके मुझे मैसेज और मुझे फॉलो कर सकते हैं। वहां पे आपको कोई भी डाउट होता है ना बायोलॉजी से, तो आप डायरेक्टली विद the photo आप मुझे भेजिए, आपको with in a second answer मिल जाएगा। समझ में आई बात? तो जरूर से अगर आपको कोई भी डाउट होगा तो यहां पे आ जाना, मुझसे बातें कर लेना, सही है। तो स्टार्ट करते हैं आज का लेक्चर। देखो हमने ऑलरेडी क्या स्टार्ट कर रखा है, हमने ऑलरेडी स्टार्ट कर रखा है हमारा लेसन नंबर वन, जो कि आज प्रोबेबली खत्म भी हो जाएगा। तो जिसमें हम लोग ने क्या क्या बात कर रखी है, हम लोग ने मेल पार्ट की बात कर ली थी, फीमेल पार्ट की बात कर ली थी लेक्चर नंबर टू और लेक्चर नंबर थ्री में, सही है। उसके बाद हम लोग ने पॉलिनेशन के बारे में डिस्कस किया कि पॉलिनेशन क्या होती है, कैसे होती है, कौन कौन से एजेंट्स होते हैं लेक्चर नंबर फोर में। उसके बाद हम लोग ने लेक्चर नंबर फाइव में फर्टिलाइजेशन और डबल फर्टिलाइजेशन के ऊपर मेनली फोकस किया था, सही है, कि आखिरकार फर्टिलाइजेशन क्या होती है और डबल फर्टिलाइजेशन क्या होती है, ये सारी चीजें आज हम लोग ने उस टाइम पे लेक्चर में डिस्कस किया था। आज हम लोग को mainly seed and fruit formation के बारे में डिस्कस करना है कि आखिरकार चलो फर्टिलाइजेशन तक तो सीख लिया हम लोग ने कि अच्छा ऐसे ऐसे फर्टिलाइजेशन हो, हो जाएगी। अब उस फर्टिलाइजेशन के बाद, ठीक है, उस फर्टिलाइजेशन के बाद उसके अंदर कैसे एम्ब्रियो का फॉर्मेशन होगा और उस एम्ब्रियो से आगे चल के कैसे सीड फॉर्म होगा, ठीक है, सीड के अलग अलग पार्ट्स कैसे फॉर्म होंगे, वो सारी चीजें बात आज हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। तो थोड़ा थोड़ा सा रिविजन ले लेते हैं, ठीक है, थोड़ा सा रिवाइज कर लेते हैं हम लोग डबल फर्टिलाइजेशन को। आ जाओ, डबल फर्टिलाइजेशन को थोड़ा सा रिवाइज कर लेते हैं। क्या हुआ था डबल फर्टिलाइजेशन में, बताओ, याद है आप लोग को? ठीक है, I hope आप लोग को याद होगा, कमेंट सेक्शन में जरूर से बताना मेरे को। तो डबल फर्टिलाइजेशन में हो क्या रहा था, एक आपका ओव्यूल था, ध्यान से सुनो, एक आपका ओव्यूल था, सही है, ओव्यूल का एक साइड ओपन रहता है जिसको हम लोग माइक्रोपाइलर एंड बोलते हैं, और इसी के अंदर यहाँ पे एम्ब्रियो सैक का फॉर्मेशन हुआ था, सही है। इसी के अंदर यहाँ पे एम्ब्रियो सैक का फॉर्मेशन हुआ था, सही बात है। अब इस एम्ब्रियो सैक में जो माइक्रोपाइलर एंड है, मतलब जहां पे माइक्रोपाइल प्रेजेंट है, उस साइड में हमारे एग सेल प्रेजेंट होते थे और साइड साइड में सिनर्जिड्स प्रेजेंट होते थे। ये बात तो आप सारे बच, सारे बच्चों को पता है, सही है, कि बीच वाला जो सेल है जो माइक्रोपाइल एंड में प्रेजेंट होगा उसे हम लोग क्या बोलेंगे, एग सेल, और बाजू बाजू वाले सेल्स को हम लोग क्या कहेंगे, सिनर्जिड। फिर इसके सामने वाला जो सेल है, ठीक है, इसके सामने वाला जो सेल है उसे हम लोग कहेंगे एंटीपोडल सेल, और बीच में दो न्यूक्लियस पड़े होते थे जिसे हम लोग पोलार न्यूक्लियाई या फिर सेकेंडरी न्यूक्लियाई कहते थे, सही है। अब यहाँ ये चीजें हो रही थी, अब ये चीजें हो कहां पे रही है, सबको पता है कि ये ओवरी के अंदर हो रही है, सही है। पहला डायग्राम याद है ना आप लोग को, जब मैंने आप लोग को फ्लावर का डायग्राम बनाना सिखाया था, जब कार्पेल का डायग्राम बनाना सिखाया था, तो ये सारी चीजें कहां पे हो रही है, एक ओवरी के अंदर हो रही है, ठीक है। कहां पे हो रही है, ओवरी के अंदर, और ओवरी यहां से कनेक्टेड है, इस ओवरी के ऊपर यहां से ऐसे स्टाइल वाला पोर्शन होगा, सही है, और ये वो मटका वाला पोर्शन है, ओवरी वाला पोर्शन है। समझ में आ रही बात। इस ओवरी के अंदर क्या रखा हुआ है, ओव्यूल रखा हुआ है, और ये किसके ऊपर स्टैंड करता है, ठीक है, मैंने आप लोगों को बताया था यहाँ पे एक ऐसा स्टैंड रहता है जिसको प्लेसेंटा बोलते हैं, और ये प्लेसेंटा से एक फ्यूनिकल, एक डंडी कनेक्टेड रहती है जिसको फ्यूनिकल बोलते हैं, सही है। इतनी बातें सब सारे बच्चों को, सारे बच्चों को पता होगी, सही बात है। अब देखो इसके बाद इसके अंदर यहां यहां पे यहां यहां पे साइड में क्या प्रेजेंट होता है, एक टिश्यू प्रेजेंट होता है, सबको पता होगा, जिसे हम लोग न्यूसेलस कहते हैं, ठीक है, जिसे हम लोग क्या कहते हैं, न्यूसेलस, सही है। न्यूसेलस प्रेजेंट होते हैं, यहाँ पे एक टिश्यू प्रेजेंट होता है, सही है। अब देखो इसके अंदर डबल फर्टिलाइजेशन क्या होता था, जब भी मेल गैमेट इसके अंदर एंटर करता था with the help of pollen pistil interaction, जब पोलन पिस्टल इंटरेक्शन होता था तो वहां पे एक पोलन ट्यूब का फॉर्मेशन होता था, सही बात है, वहां पे एक पोलन ट्यूब का फॉर्मेशन होता था, और वो पोलन ट्यूब, ठीक है, वो पोलन ट्यूब के अंदर दो मेल गैमेट होते थे, ठीक है, वो पोलन ट्यूब के अंदर दो मेल गैमेट होते थे, दो मेल गैमेट, सही है, और वो दोनों मेल गैमेट कहां पे एंटर कर जाते थे, इस एम्ब्रियो सैक में। अब इसमें से एक मेल गैमेट क्या करेगा, इस एग सेल के साथ फर्टिलाइज होकर जाइगोट का फॉर्मेशन करेगा, और यहां पे आपका जो दूसरा मेल गैमेट है वो फर्टिलाइज करेगा किसको, आपके पोलार न्यूक्लियाई को, और यहां पे क्या बनेगा, एंडोस्पर्म बनाएंगे, सही बात है। मतलब आपका एक मेल गैमेट और एक एग सेल, जब ये दोनों फर्टिलाइज होंगे तो यहां पे एक जाइगोट फॉर्म हो जाए, सही है, इसे हम लोग सिनगैमी कहते थे, ठीक है। और साथ ही साथ में जब आपका एक मेल गैमेट साथ ही साथ दो पोलार न्यूक्लियाई एक साथ जुड़ते थे तो क्या बनता था, यहां पे बनता था एंडोस्पर्म, ठीक है। मतलब ये एक ऐसा सेल बनता था जो कि क्या है, ट्रिप्लॉइड है, थ्री एन है, और इसे हम लोग ट्रिपल फ्यूजन कहते थे, सही बात है। यहां तक I hope आप लोगों को सबको क्लियर होगा। अब इसके आगे कौन कौन सी चीजें होंगी वो हमको देखना है, ठीक है। इसके आगे कौन कौन सी चीजें होगी वो हम लोग को ध्यान से देखना है, सही है। तो अब देखो, मतलब इसके अंदर अब दो सेल बन चुके हैं। ये जो आपका एम्ब्रियो सैक है, ठीक है, ये जो आपका एम्ब्रियो सैक है, अब इस एम्ब्रियो सैक के अंदर सिर्फ और सिर्फ दो सेल बन चुके हैं। क्यों? क्योंकि देखो, एक आपका एग सेल से आगे चल के जाइगोट बना और एक आपका सेल बना है दैट इज एंडोस्पर्म। बाकी के जितने भी सेल्स है ना दैट इज सिनर्जिड्स और ये एंटीपोडल सेल, ये सब के सब डीजनरेट हो जाएंगे, क्योंकि अब इनका कोई काम नहीं है। इनके जिंदगी का जो मकसद था इन्होंने वो पूरा कर दिया, ठीक है, इनके जिंदगी का जो एम था वो इनका कंप्लीट हो चुका है। तो अब इसके बाद ये डीजनरेट हो जाएंगे। तो अब इसका मतलब इस एम्ब्रियो सैक के अंदर, ठीक है, इस एम्ब्रियो सैक के अंदर सिर्फ और सिर्फ दो ही सेल बचे हैं। उन सेल्स का नाम क्या है? एक है हमारा जाइगोट, ठीक है, बना दें यहाँ पे, तो इसको मैं मिटा रहा हूं ये वाले स्ट्रक्चर को, ठीक है, ये वाले स्ट्रक्चर को मिटा रहा हूं। तो अब हमारे, ओके, ये वाला मिट गया, हाँ ठीक है। सो अब हमारे इस एम्ब्रियो सैक में, ठीक है, इस एम्ब्रियो सैक में सिर्फ और सिर्फ दो ही सेल बचे हुए हैं। एक सेल हमारा ऊपर साइड है, दिस इज द जाइगोट, और इसके नीचे एक दूसरा सेल है दैट इज एंडोस्पर्म, ठीक है। अब ये सारे के सारे एंटीपोडल सेल भी आगे चल के डीजनरेट हो गए हैं। तो अब इसके अंदर सिर्फ दो ही सेल बचे हुए, एक आपका ये जो बड़ा वाला सेल है, ये वाला सेल है, इसको, इसको हम लोग क्या बोलते हैं, जाइगोट, ठीक है। और ये जो दूसरा सेल है इट इज अ एंडोस्पर्म। जो एंडोस्पर्म है ये थ्री एन है, सबको पता है। थ्री एन क्यों है भैया? क्योंकि ये, ये तीन न्यूक्लियस के कंबाइन होने से बना हुआ है ना, इसीलिए ये ट्रिप्लॉइड, सॉरी हाँ, ट्रिप्लॉइड इन नेचर है, ठीक है। लेकिन साथ ही साथ आपका जो जाइगोट है ये टू एन है, क्योंकि ये दो सेल्स के कंबाइन होने से बना था, और ये जो दोनों सेल्स थे वो क्या थे, हैप्लॉइड हैप्लॉइड, सही है। हैप्लॉइड हैप्लॉइड सेल्स जब एक साथ यूनाइट होंगे, एक साथ फ्यूज होंगे, तो वहां पे क्या बनता है, एक जाइगोट बनता है, एक ऐसा सेल बनता है जो क्या हो, टू एन, सही है। तो यहां तक आई होप आप लोगों को समझ में आ गया होगा कि यहां पे दो स्ट्रक्चर फॉर्म हो गए हैं, ठीक है। यहां पे क्या कितने स्ट्रक्चर फॉर्म हो गए हैं, दो स्ट्रक्चर फॉर्म हो गए हैं। एक ऐसा स्ट्रक्चर है जो क्या है आपका जाइगोट है, और एक ऐसा स्ट्रक्चर है जो क्या है आपका एंडोस्पर्म है, सही है। एक आपका स्ट्रक्चर क्या है, एंडोस्पर्म है। यहां तक आई होप आप लोगों को कोई भी डाउट नहीं होना चाहिए, ठीक है। यहां तक आई होप आप लोगों को कोई भी डाउट नहीं होना चाहिए। अब यहां से केस शुरू होता है, यहां से कहानी शुरू होती है सीड फॉर्मेशन और फ्रूट फॉर्मेशन की, ठीक है। यहां से आपकी कहानी शुरू हो रही है कि कैसे सीड बनता है और कैसे फ्रूट बनता है, सही बात है, ठीक है, सही बात है। तो मैं यहीं पे आप लोगों को समझा दूं, आ जाओ यहाँ पे एक बार एक फ्रेश डायग्राम बनाते हैं। अभी क्या था, ये आपका ओव्यूल है, ठीक है, और इस ओव्यूल में ऊपर साइड एक छोटा सा एरिया खाली रहता है, ठीक है, यहाँ पे एक छोटा सा एरिया खाली रहता है, एक एंड होता है जिसे हम लोग कहते हैं माइक्रोपाइलर एंड, सबको सारे बच्चों को पता है। फिर इसके अंदर क्या प्रेजेंट है, एम्ब्रियो सैक प्रेजेंट है, ठीक है, एम्ब्रियो सैक प्रेजेंट है, और इस एम्ब्रियो सैक के अंदर दो सेल प्रेजेंट है। अब अब सिर्फ और सिर्फ इस एम्ब्रियो सैक के अंदर दो सेल प्रेजेंट है, एक आपका यहाँ पे जाइगोट और एक ऐसा बड़ा सा सेल दैट इज एंडोस्पर्म, सही है, एंडोस्पर्म और जाइगोट। क्लियर है यहां तक आई होप आप लोगों को समझ में आ गया। और इसके बाहर क्या प्रेजेंट है, ये आपका ओवरी है, ये आपकी ओवरी है, ये आपका स्टाइल है, इधर स्टिग्मा होगा, सही है। तो ये स्टिग्मा होगा, स्टाइल होगा और ये ओवरी। अभी मुझे स्टिग्मा और स्टाइल का इतना काम नहीं है तो मैं उसे नहीं बना रहा हूं, अभी हम मुझे सिर्फ यहीं पे काम है, सही है। तो अब सबको पता है, सारे बच्चों को पता है कि इस ओवरी के, सॉरी, इस ओव्यूल के ऊपर यहाँ पे एक कवरिंग प्रेजेंट होती है, एक कवरिंग प्रेजेंट होती है जिसे हम लोग इंटीग्यूमेंट्स कहते हैं, याद है, इसे हम लोग क्या कहते हैं, इंटीग्यूमेंट्स। तो इस इंटीग्यूमेंट्स, ये जो कवरिंग है ना, ये इंटीग्यूमेंट की कवरिंग आगे चल के सीड का कवर फॉर्म करती है। मतलब जो सीड बनेगा ना, उसकी जो कवरिंग है ना, वो किससे बनी हुई है, जो पहले इंटीग्यूमेंट थी फ्लावर के अंदर, वो आगे चल के सीड कोट में डेवलप हो जाता है। किसमें डेवलप हो जाता है, सीड कोट में डेवलप हो जाता है, सही बात है, ठीक है। तो ये वाली जो रेड कलर में बना रहा हूं, जो रेड कलर में मैंने बनाई है कवरिंग, it is integument, जो अभी अभी क्या है, अभी अभी इस फ्लावर के अंदर प्रेजेंट है तो इंटीग्यूमेंट है, लेकिन आगे चल के, आगे चल के यही इंटीग्यूमेंट किसका फॉर्मेशन करेगा, सीड कोट का फॉर्मेशन करेगा, मतलब सीड की कवरिंग का फॉर्मेशन करेगा, सही है। इतनी बातें क्लियर है, I hope आप लोगों को इतनी चीजें समझ में आ गई होगी। अब एक और बात सुनो, ध्यान से सुनो, इस एंडोस्पर्म, सॉरी, इस एम्ब्रियो सैक और इस कवरिंग के बीच में कभी-कभी डेवलपमेंट के बाद भी न्यूसेलस प्रेजेंट हो जाता है। क्या बोल रहा हूं मैं, जब आपका एम्ब्रियो सैक बन जाता है, अभी देखो एम्ब्रियो सैक का फॉर्मेशन हो गया है, यहाँ पे, अ, जाइगोट, जाइगोट बन चुका है और आपका अपना एंडोस्पर्म बन चुका है, ठीक है, ये दो सेल्स बन चुके हैं। तो अब इसके बाद कभी-कभी ऐसा होता है कि इसमें न्यूसेलस इस, इस टाइम तक प्रेजेंट होता है, कुछ कुछ सेल्स, कुछ कुछ प्लांट्स में, ठीक है, जो न्यूसेलस होता है ना वो इस टाइम तक भी प्रेजेंट होता है। तो अगर एक ऐसा सीड है, ठीक है, एक ऐसा सीड है, अगर उसके अंदर मैच्योरेशन के बाद भी न्यूसेलस प्रेजेंट होगा, ठीक है, अगर ऐसा सीड है जिसके अंदर मैच्योरेशन के बाद भी, फॉर एग्जांपल ये मैच्योर हो गया, इसके अंदर, अ, जाइगोट एम्ब्रियो बन गया, पूरा एक सीड बन गया, ठीक है, तो अगर उस टाइम पर भी अगर इसके अंदर न्यूसेलस प्रेजेंट होगा, ठीक है, मेनली जो नेचुरली ज्यादातर केसेस में क्या होता है कि न्यूसेलस आगे चल के डीजनरेट हो जाता है, उसका कोई ज्यादा फंक्शन नहीं है, लेकिन कुछ कुछ केसेस में होता है कि वो डीजनरेट नहीं होता। तो ऐसे प्लांट्स जिनके अंदर, अ, सीड बनने के बाद भी न्यूसेलस प्रेजेंट होता है, उन्हें हम लोग कहते हैं पेरिस्पर्म, ठीक है, उसे हम लोग क्या कहते हैं, पेरिस्पर्म। देखो मैंने यहाँ पे लिखा हुआ है। तो पेरिस्पर्म का मतलब क्या है, पेरिस्पर्म मतलब ऐसे सेल, ऐसे सीड्स जिनके अंदर न्यूसेलस बचा हुआ रहता है मैच्योर सीड्स में, ठीक है, nucellus left in the mature seed, ऐसे कंडीशन को हम लोग क्या कहते हैं, पेरिस्पर्म। अगर आपको इसका एग्जांपल चाहिए तो ब्लैक पेपर आप लिख सकते हो, ब्लैक पेपर, ठीक है, ब्लैक पेपर देखा रहेगा, काली मिर्च हम लोग बोलते हैं। तो काली मिर्च, अ, मेनली ब्लैक कलर की होती है, लेकिन जब उसको आप तोड़ोगे ना तो उसके अंदर आप लोगों को एक व्हाइट कलर का सब्सटेंस देखने के लिए मिलता है। वो व्हाइट कलर क्या है, वो नथिंग बट अ न्यूसेलस है, ठीक है, उस फ्लावर का क्या है वो न्यूसेलस। तो कुछ कुछ कंडीशन में ये न्यूसेलस हम लोग को देखने मिलती है, नहीं तो जब सीड का फॉर्मेशन होगा तो ये न्यूसेलस आगे चल के डीजनरेट ही हो जाएगी, ठीक है, न्यूसेलस आगे चले क्या हो जाएगी, डीजनरेट ही हो जाएगी। समझ में आ रही है बात, ठीक है, समझ में आ रही है बात। I hope आप लोगों को इतनी चीजें समझ में आ रही होंगी। तो न्यूसेलस का बार बार मिट जा रही है, चलो कोई बात नहीं, ठीक है। तो न्यूसेलस आगे चल के डीजनरेट हो जाने वाली है। अब इसके अंदर बचे हुए ये दो सेल, ठीक है, अब इसके अंदर बचे हुए दो सेल, ये जो आपका अंदर वाला सेल है एम्ब्रियो, ये वाला सेल क्या है, एंडोस्पर्म। अब मैंने आप लोग क्या बताया, ध्यान से सुनो, मैंने आप लोग क्या बताया कि ये जो कवरिंग है इंटीग्यूमेंट, ये आगे चले क्या बनाती है, सीड कोट बनाती है, ठीक है। और ये जो ओवरी की कवरिंग है, ठीक है, ओवरी की कवरिंग, इसे हम लोग कहते हैं पेरिकार्प। इस कवरिंग को हम लोग क्या बोलते हैं, पेरिकार्प, ठीक है। ये ओवरी की कवरिंग, ध्यान से सुनो, ओव्यूल की बात नहीं कर रहा हूं मैं, ओवरी की बात कर रहा हूं। तो ये जो ओवरी की कवरिंग है ये आगे चल के फ्रूट की कवरिंग बनती है, इसकी कवरिंग बनती है, फ्रूट की कवरिंग बनती है। समझ में आई बात, ठीक है। तो हमेशा इतनी बात याद रखना कि इंटीग्यूमेंट्स आगे चले क्या बनाते हैं, सीड का कोट बनाते हैं, और जो पेरिकार्प है, मतलब ये जो ओवरी की कवरिंग है वो आगे चले क्या बनाएगी, फ्रूट की कवरिंग बनाएगी। हमेशा याद रखना कि जो ओव्यूल है, ये जो अंदर वाला ओव्यूल है, ये आगे चल के आपका सीड बनाएगा, ठीक है, ये आगे चल के आपका सीड बनाएगा, मतलब ये जो ओव्यूल है ये आगे चल के आपका सीड का फॉर्मेशन करेगा, और ये जो ओवरी है ये ओवरी आगे चल के आपका फ्रूट का फॉर्मेशन करेगी। समझ में आई बात, ठीक है। सो अंदर वाला ओव्यूल जो आगे चल के सीड का फॉर्मेशन करेगा, और ये जो बाहर वाले पूरी ओवरी है ये आगे चल के क्या फॉर्म करेगी, फ्रूट का फॉर्मेशन करेगी। क्लियर है? सो I hope आप लोगों को इतनी बातें समझ में आ गई होंगी, ठीक है। I hope आप लोग को इतनी बातें समझ में आ गई होंगी। यहां तक कोई भी डाउट है तो कमेंट सेक्शन में जरूर से लिख देना, ठीक है। आ जाओ नेक्स्ट क्या है। अब देखो एक और बात देख लो, अब मैंने क्या बताया, ये आपका जाइगोट है, ठीक है, और ये आपका एंडोस्पर्म है। तो एंडोस्पर्म क्यों बना है, एंडोस्पर्म का मेनली काम क्या है, एंडोस्पर्म का काम यही है कि जब जाइगोट की फॉर्मेशन होगी तो उसे वो न्यूट्रिशन प्रोवाइड करेगा, ठीक है। एंडोस्पर्म का यही मतलब है, वो थ्री एन है ना भैया, वो ट्रिप्लॉइड है, तो ट्रिप्लॉइड होने का मतलब यही है कि उसके पास न्यूट्रिशन बहुत ज्यादा है। तो जब भी जब जाइगोट की फॉर्मेशन होगी, ठीक है, जब भी क्या होगा, जाइगोट का फॉर्मेशन होगा, तो उस कंडीशन में जाइगोट को न्यूट्रिशन देने के लिए कौन खड़ा रहेगा भैया, एंडोस्पर्म खड़ा रहेगा। तो सबसे पहले सेल के अंदर, सबसे पहले इसके अंदर किसकी फॉर्मेशन होगी, क्या लगता है तुम्हें, सबसे पहले जाइगोट की फॉर्मेशन होनी चाहिए या सबसे पहले एंडोस्पर्म की फॉर्मेशन होनी चाहिए? सबसे पहले एंडोस्पर्म की फॉर्मेशन होनी चाहिए, सही बात है। क्यों ऐसा? क्योंकि जब एंडोस्पर्म फॉर्म हो जाएगा तभी तो वो जाइगोट को न्यूट्रिशन दे पाएगा ना, अभी तो ये फॉर्म नहीं है। तो अगर अभी ही जाइगोट की कंडीशन, अभी ही जाइगोट फॉर्म होने लगा, डेवलप होने लगा, तो इसको खाना देने के लिए कौन आएगा, कोई आ पाएगा? नहीं आएगा ना। तो सबसे पहले मुझे क्या करना पड़ेगा, एंडोस्पर्म का फॉर्मेशन करना पड़ेगा, मतलब एंडोस्पर्म का डेवलपमेंट करना पड़ेगा, ठीक है। तो सबसे पहला जो टॉपिक है इसके अंदर, that is development of endosperm. Clear है, समझ में आ रहा है? चलो, तो सबसे पहले क्या होगा, एंडोस्पर्म डिवाइड होता है, सबसे पहले एंडोस्पर्म डिवाइड होता है। तो ये आपका एम्ब्रियो सैक, एम्ब्रियो सैक में ये आपका छोटा सेल दैट इज जाइगोट, इसको भी मत छेड़ो, इसको बिल्कुल मत छेड़ो, और इसके नीचे बड़ा सा सेल है थ्री एन वाला, दैट इज एंडोस्पर्म। देखो बहुत ही सिंपल है, ज्यादा कुछ नहीं है इसके अंदर, बहुत सिंपल है एंडोस्पर्म का डेवलप, डेवलपमेंट में। क्या होता है पता है, हम लोग ने माइटोसिस पढ़ा हुआ है, माइटोसिस पढ़ी हुई है, ठीक है। माइटोसिस दो स्टेप में होता है, एक होता है कैरियोकाइनेसिस, सही है, और एक होता है साइटोकाइनेसिस। क्या होता है दोनों का मतलब? देखो जब भी माइटोसिस परफॉर्म होती है तो उसमें एक सेल आगे चल के दो सेल में डिवाइड होता है। तो जब भी डिवीजन होना करना होता है तो एक सेल का सबसे पहले न्यूक्लियस डिवाइड होगा, ठीक है, सबसे पहले क्या डिवाइड होगा, न्यूक्लियस डिवाइड होगा, और उसके बाद आगे चल के कंप्लीट सेल डिवाइड होता है। तो जो न्यूक्लियस डिवीजन की प्रोसेस है उसे हम लोग कैरियोकाइनेसिस बोलते हैं, सही है, और जो सेल डिवीजन की प्रोसेस है उसे हम लोग साइटोकाइनेसिस बोलते हैं। लेकिन एंडोस्पर्म के अंदर एक बहुत ही स्पेशल टाइप की माइटोसिस होती है, इसके अंदर सिर्फ और सिर्फ कैरियोकाइनेसिस चलती है, साइटोकाइनेसिस इनिशियली नहीं चलती, ठीक है। ध्यान से सुनो मैंने क्या बोला कि कार्योकाइनेसिस पहले पहले सिर्फ और सिर्फ कार्योकाइनेसिस चलेगी, लेकिन बाद में, ठीक है, बाद में कार्यो साइटो साइटोकाइनेसिस होगी। इनिशियली सिर्फ और सिर्फ कार्योकाइनेसिस ही चलेगी। मतलब जब इसका डेवलपमेंट होगा तो इसके सेल्स, ये जो थ्री एन वाले सेल्स है ना, ये माइटोसिस करना शुरू करेंगे, ठीक है, और सिर्फ और सिर्फ क्या करेंगे, न्यूक्लियस का डिवीजन करेंगे। सिर्फ और सिर्फ क्या करेंगे, न्यूक्लियस का डिवीजन करेंगे। मतलब बहुत सारे न्यूक्लियस फॉर्म हो जाते हैं लेकिन सेल्स फॉर्म नहीं होते, ठीक है, बहुत सारे न्यूक्लियस फॉर्म हो जाते हैं लेकिन सेल फॉर्म नहीं होते। और इस कंडीशन में आपका जो एंडोस्पर्म होता है ना, वो एक लिक्विड के फॉर्म में होता है। किस फॉर्म में होता है, लिक्विड फॉर्म में होता है, ठीक है। आप लोग ने नारियल देखा होगा, ठीक है, तो जब नारियल को अगर आप कच्चा नारियल तोड़ो तो उसके अंदर आप लोगों को पानी ज्यादा मिलता है। क्यों? क्योंकि वो जो पानी है ना उसके अंदर का नारियल पानी है ना, वो क्या है, एक्चुअल में एंडोस्पर्म ही है, ठीक है। तो वो ऐसा एंडोस्पर्म है जिसके अंदर सिर्फ और सिर्फ कार्योकाइनेसिस हुई है, मतलब उसके अंदर सेल्स का डिवीजन हो गया है लेकिन उसके अंदर साइटोकाइनेसिस नहीं होगी। लेकिन जैसे जैसे नारियल पुराना होते जाता है, ठीक है, जैसे जैसे नारियल मैच्योर होते जाता है तो उसके अंदर साइटोकाइनेसिस होने लगती है, मतलब उसके अंदर आगे चल के बाद में बहुत टाइम बाद में सेल का डिवीजन होने लगता है, मतलब यहाँ पे सेल्स फॉर्म होने लगते हैं। और जैसे जैसे सेल्स फॉर्म होगा, जैसे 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 सेल्स फॉर्म होगा, आपका एंडोस्पर्म लिक्विड से सॉलिड बनने लगता है, सॉलिडिफाई होने लगता है। सही बात है। इसीलिए आगे चल के जो नारियल हम लोग खाते हैं ना, जो पक जाता है, ठीक है, पके हुए नारियल होता है, उसके अंदर हम लोग को वो मोटे मोटे नारियल खाने मिलते हैं, उसके अंदर हम लोग को पानी बहुत कम मिलता है। सही बात है ना। तो यही चीज होती है एंडोस्पर्म में भी। एंडोस्पर्म जब कार्योकाइनेसिस हो रही होती है तो सबसे पहले क्या होंगे, सिर्फ और सिर्फ इसके न्यूक्लियस का डिवीजन होगा, सिर्फ और सिर्फ किसका डिवीजन होगा, इसके न्यूक्लियस का डिवीजन होगा, और उस टाइम पे जो आपका एंडोस्पर्म है वो लिक्विड स्टेट में एग्जिस्ट करेगा। लेकिन आगे चल के बहुत, मतलब जब डेवलपमेंट कार्योकाइनेसिस खत्म हो जाएगी तो उसके बाद आगे चल के यहाँ पे सेल्स का फॉर्मेशन स्टार्ट होगा, ठीक है, सेल्स का फॉर्मेशन आगे चल के स्टार्ट होगा। समझ में आ रही है बात? और जब सेल्स का फॉर्मेशन स्टार्ट होता है तब आगे चल के ये जो सेल है ये सॉलिडिफाई होना स्टार्ट होता है। उसके बाद आगे आगे ये क्या होता है, सॉलिड होता है। क्लियर है, समझ में आ गया? सो आई होप आप लोगों को ये समझ में आ गया। इस कंडीशन को हम लोग क्या कहते हैं, ये जो कंडीशन थी जिसके अंदर सिर्फ और सिर्फ क्या, देखो ये वाली कंडीशन नहीं, जिस कंडीशन में सिर्फ और सिर्फ सेल्स फॉर्म हुए थे, मतलब एक, देखो ये एक बड़ा सा सेल है जिसके अंदर बहुत सारे न्यूक्लियस है, एक बड़ा सा सेल जिसके अंदर बहुत सारे न्यूक्लियस है, इस कंडीशन को, इस कंडीशन को हम लोग क्या कहते हैं, इसे हम लोग कहते हैं सीनोसिटिक कंडीशन। इसे हम लोग क्या कहते हैं, दैट इज सीनोसिटिक कंडीशन। ठीक है, एक सेकंड, स्पेलिंग लगाओगे, सीनोसिटिक कंडीशन। क्लियर है? ठीक है, इसे हम लोग सीनोसाइट भी कहते हैं, इस वाले चीजों को हम लोग सीनोसाइट भी कहते हैं। क्लियर है? सो आई होप आप लोगों को इतनी चीजें क्लियर हो गई। इसे हम लोग सीनोसाइट कहते हैं और इस कंडीशन को सीनोसाइटिक कंडीशन। ठीक है, मैंने एक्चुअली यहाँ पे लिखा होगा, हाँ ये देखो यहाँ पे मैंने ऑलरेडी लिखा हुआ है। समझ में आई बात, क्लियर है? सो सीनोसाइट मतलब समझ में आ गया। सीनोसाइट ऐसी कंडीशन है जहां पे एक ही सेल के अंदर बड़े सारे न्यूक्लियस प्रेजेंट हो, मतलब सिर्फ और सिर्फ कार्योकाइनेसिस हुई हो, साइटोकाइनेसिस हुई ही ना हो। समझ में आई बात? चलो, तो आपका एंडोस्पर्म का डेवलपमेंट हो गया। ठीक है, अब यही जैसे इसके अंदर, जैसे इसके अंदर ऐसे ऐसे सेल्स फॉर्म हो जाएंगे, जैसे इसके अंदर ऐसे सेल्स फॉर्म हो जाएंगे, इसका मतलब क्या है कि अब आपका एंडोस्पर्म अच्छे से डेवलप हो चुका है। ठीक है, आपका एंडोस्पर्म क्या हो चुका है, अच्छे से डेवलप हो चुका है। इसी चीज को हम लोग क्या कह देंगे, दैट इज पीईएन, यानी प्राइमरी एंडोस्पर्म न्यूक्लियस। ठीक है, प्राइमरी एंडोस्पर्म न्यूक्लियस। क्लियर है? आई होप आप लोगों को यहां तक चीज समझ में आ गई होंगी। अब नेक्स्ट किसका डेवलपमेंट होगा, एंडोस्पर्म का डेवलपमेंट हो गया, तो नेक्स्ट फटाक से हम लोग आ जाते हैं दैट इज जाइगोट के डेवलपमेंट में। ठीक है, जाइगोट के डेवलपमेंट में या फिर डेवलपमेंट ऑफ सीड भी हम लोग बोल सकते हैं। क्लियर है, समझ में आ गया, इतनी बातें समझ में आ गई। तो अब देखो क्या हो रहा था, ये आपका एम्ब्रियो सैक था, ठीक है, ये आपका एम्ब्रियो सैक था, ये आपका क्या है, जाइगोट वाला सेल था, और इसके नीचे क्या प्रेजेंट है आपका एंडोस्पर्म। सही है, इसके नीचे आपका क्या प्रेजेंट है, एंडोस्पर्म। और एंडोस्पर्म के बाद पास अब बहुत ज्यादा न्यूट्रिशन आ चुका है। क्यों आ चुका है भैया? क्योंकि इसका डेवलपमेंट कंप्लीट हो चुका है। तो जब इसका डेवलपमेंट कंप्लीट हो जाएगा तो इसके पास बहुत ज्यादा क्या आ जाएगा, न्यूट्रिशन। अब इसके न्यूट्रिशन आने के बाद, ठीक है, इसके न्यूट्रिशन आने के बाद अब इस जाइगोट के सेल का, ये जो जाइगोट है ना, अब इस जाइगोट का डेवलपमेंट शुरू होता है। ठीक है, अब इस जाइगोट का डेवलपमेंट शुरू होता है। देखो यहां पे मैंने क्या लिखा है, उसे अभी, उसे अभी ध्यान मत दो, उस पर जो मैं बता रहा हूं उस पर ध्यान दो। ठीक है, तो this is the zygote cell. अब जाइगोट सेल में सबसे पहले क्या होता है, ध्यान से सुनो, इस जाइगोट सेल में अब सबसे पहले माइटोसिस होगी। ठीक है, सबसे पहले क्या होगी, माइटोसिस होगी। तो ये एक सेल है, ये एक सेल है, तो अब इस एक सेल से आगे चल के दो सेल फॉर्म होंगे। ठीक है, इससे एक सेल से आगे चले क्या फॉर्म होंगे, दो सेल फॉर्म होंगे।
ये वाला साइड जो है वो माइक्रोपाइलर एंड है, याद है कि नहीं? भूल गए, भूलना नहीं है। ये वाला जो साइड है वो कौन सा साइन है? माइक्रोपाइलर एंड है। तो माइक्रोपाइलर एंड वाला जो सेल होगा, ठीक है, देखो दो सेल फॉर्म हो गए, दो सेल कैसे फॉर्म हुए? एक जाइगोट के माइटोसिस से, ठीक है, एक आपका जो जाइगोट था, एक सेल था, उसका जब माइटोसिस हुआ तो दो सेल फॉर्म हो गए, सही है। अब जो ऊपर वाला सेल है जो माइक्रोपाइलर एंड की तरफ प्रेजेंट है, और जनरली ये सेल ना छोटा होता है साइज में, इस साइज, इस सेल को हम लोग कहते हैं बेसल सेल, ठीक है, इसे हम लोग क्या कहते हैं? बेसल सेल या फिर सस्पेंसर इनिशियल सेल। ध्यान से सुनो क्या बोल रहा हूं मैं, इसे हम लोग कहते हैं बेसल सेल या फिर सस्पेंसर इनिशियल सेल। अब ये सस्पेंसर क्या होता है बताऊंगा मैं तुम लोग को, ठीक है, लेकिन अभी इतना समझ लो ये सस्पेंसर का इनिशियल सेल है, मतलब इसी से आगे चल के सस्पेंसर का फॉर्मेशन होने वाला है, सही है, और इसी को हम लोग बेसल सेल भी कहते हैं, ठीक है। तो ये नाम हमेशा याद रखना कि दो सेल का फॉर्मेशन हुआ है, एक सेल जो है वो थोड़ा छोटा है, दूसरा सेल थोड़ा बड़ा है। जो छोटा वाला सेल है वो माइक्रोपाइलर एंड की तरफ प्रेजेंट होता है, और जो बड़ा वाला सेल है वो चलाजल एंड की तरफ प्रेजेंट होता है। पता है ना, माइक्रोपाइल का अपोजिट चलाजा होता है, सही है। तो एक सेल आपका कहां प्रेजेंट है? माइक्रोपाइलर एंड की तरफ। तो जो माइक्रोपाइलर एंड की तरफ वाला सेल है उसे मैं क्या कहता हूं? बेसल सेल, ठीक है, या फिर सस्पेंसर इनिशियल सेल, ठीक है, उसे मैं क्या कहता हूं? या तो बेसल सेल या फिर सस्पेंसर इनिशियल सेल। और वहीं जो नीचे वाला सेल है, ठीक है, जो नीचे वाला सेल है, इस सेल का नाम है बच्चों टर्मिनल सेल, ठीक है, इसे हम लोग क्या कहते हैं? टर्मिनल सेल या फिर एम्ब्रियोनल इनिशियल सेल। ध्यान से सुनो, ये जो नीचे वाला सेल है, जो बड़ा सेल है, जो किस साइड प्रेजेंट है? आपके चलाजा की तरफ प्रेजेंट है, इसे हम लोग कहेंगे टर्मिनल सेल या फिर और एम्ब्रियोनल इनिशियल सेल। मतलब इसे हम लोग टर्मिनल सेल कह रहे हैं, नीचे की तरफ है, और साथ ही साथ इसी से आगे चल के एम्ब्रियो का फॉर्मेशन होगा बच्चों। जो एक्चुअल प्लांट का एम्ब्रियो है, जो एक्चुअल सीड का एम्ब्रियो है, वो आगे चल के टर्मिनल सीड, टर्मिनल सेल से ही फॉर्म होने वाला है, बेसल सेल से नहीं फॉर्म होगा, ठीक है। बेसल सेल सिर्फ एक स्टैंड का काम करता है, आगे चल के जो एम्ब्रियो बनाने का काम है ना, वो किसका है? इस टर्मिनल सेल का, ठीक है। I hope आप लोगों को इतनी चीज समझ में आ गई होगी। अगर आपको इतनी चीज समझ में आ गई है, ठीक है, तो जरूर से वीडियो को लाइक कर देना, वीडियो को लाइक जरूर से कर देना, ठीक है, और अपने सारे दोस्तों तक फैला जरूर से देना, ताकि जितने बच्चों तक ये चीजें फैलेगी उतना ही उनको फायदा होगा, ठीक है, उनका उतना ही उनके एकेडमिक्स में फायदा होगा, उतना ही उनके अच्छे मार्क्स मिलेंगे, सही है। तो I hope आप लोगों को यहां तक चीज समझ में आ गई। अब देखो आगे भी डेवलपमेंट है, अभी आप लोगों को इतना समझा, डेवलपमेंट ऑफ सीड में हम लोग क्या समझ रहे थे कि आपका जो जाइगोट है, एक जाइगोट है वो दो सेल में डिवाइड होता है माइटोसिस करने के बाद। जो ऊपर वाला सेल है, जो ऊपर वाला सेल है that is micropyle and में प्रेजेंट होता है, वो थोड़ा सा छोटा होता है और उसे हम लोग क्या कहते हैं? बेसल सेल, ठीक है। बेसल सेल को ही, बेसल सेल का एक दूसरा नाम है that is suspensor initial cell, ठीक है, सस्पेंसर इनिशियल सेल। क्यों? क्योंकि इससे आगे चल के सस्पेंसर फॉर्म होगा। अब सस्पेंसर क्या है मैं आप लोगों को बताऊंगा, ठीक है, ज्यादा टेंशन मतलब बहुत ईजी है यार, टेंशन बिल्कुल ही मत लो, एकदम इजी इजी टॉपिक्स है, ठीक है, इतना समझ में आ गया। उसके बाद ये जो नीचे वाला सेल है इसे हम लोग कहते हैं टर्मिनल सेल, ठीक है। इसे हम लोग क्या बोलते हैं, टर्मिनल सेल। और इसी टर्मिनल सेल को हम लोग एम्ब्रियोनल इनिशियल सेल भी कहते हैं, सही है, क्योंकि इससे आगे चल के एम्ब्रियो का फॉर्मेशन होगा। अब आ जाओ, अब चीजें कैसे कैसे फॉर्म होंगी वो थोड़ा सा देख लेते हैं, ठीक है। ध्यान से, ध्यान से सुनो। मान लो ये आपका बेजल सेल है और ये आपका टर्मिनल सेल है, ठीक है। ये वाला आपका बेजल सेल है और ये आपका क्या है, टर्मिनल सेल, सही है। समझ में आ रही है बात? मार्क कर दूं बेजल सेल, और इसे इसी का दूसरा नाम क्या है, अभी बताया था मैंने आप लोग को, that is suspensor initial cell. और ये जो नीचे वाला सेल है इसे हम लोग क्या कह रहे हैं, टर्मिनल सेल, ठीक है। और टर्मिनल सेल का दूसरा नाम मैंने क्या बताया अभी आप लोग को, that is embryonal initial cell, ठीक है, क्योंकि इससे आगे चले क्या फॉर्म होगा, एम्ब्रियो फॉर्म होने वाला, सही बात है। इतना समझ में आ गया। अब देखो, अब देखो क्या होता है, ये जो बेसल सेल है, ठीक है, ये जो बेसल सेल है ये लीनियरली डिवाइड होने लगता है। कितने, क्या होने लगता है, लीनियरली, मतलब ऐसे ट्रांसवर्स सेक्शन में डिवाइड होता है, ऐसे ऐसे, जैसे दो सेल है तो दो से तीन बन गया, बना के दिखाता हूं मैं तुम लोग को। ये जो ऊपर वाला बेसल सेल है, ठीक है, इसको मैं अलग कलर से बना लेता हूँ, टर्मिनल सेल को अलग कलर से बना लेता हूँ, वरना बाद में कंफ्यूजन हो जाएगी। जो मेरा ऑरेंज कलर का सेल है वो टर्मिनल सेल है, याद रखेंगे सारे बच्चे, और जो येलो कलर का सेल है वो बेसल सेल है, ठीक है। येलो कलर को हम लोग बेजल के लिए रखते हैं और ऑरेंज कलर को टर्मिनल के लिए, वरना बाद में कंफ्यूजन हो जाएगी। तो अब देखो क्या होगा, जो बेजल सेल है अपना, ठीक है, जो बेजल सेल है अपना, वो ऐसे लीनियरली डिवाइड होने लगेगा। वो कैसे डिवाइड होने लगेगा, ऐसे लीनियरली डिवाइड होने लगेगा, और तकरीबन तकरीबन छह से दस बार डिवाइड होता है, ठीक है। कितने सेल्स, मतलब कितने सेल्स फॉर्म होते हैं, इतने बार नहीं, छह से दस सेल्स फॉर्म हो जाते हैं। कितने, छह से दस सेल्स फॉर्म हो जाते हैं, किसके, इस बेजल सेल के, ठीक है। और ये कैसे डिवाइड होता है, ऐसे लीनियरली ट्रांसवर्स सेक्शन में, सही है। इन सेल को, ये जो ग्रुप ऑफ सेल है ना लीनियर में, ये वाले ग्रुप ऑफ सेल है ना, इसे हम लोग कहते हैं that is suspensor. क्या कहते हैं इसे हम लोग, सस्पेंसर। समझ में आ गया, इसी को सस्पेंसर कहते हैं, इतना सिंपल था, सही है। तो इसका मतलब हम लोग को समझ में आ गया कि बेजल सेल से आगे चले क्या बनता है, सस्पेंसर बनता है, जो मैंने ऑलरेडी यहाँ पे लिखा हुआ है, ध्यान से देखोगे तो पता चलेगा आप लोग को। सस्पेंसर सेल से आगे चले क्या, सॉरी बेजल सेल से आगे चले क्या बनता है, सस्पेंसर। इसीलिए इसको सस्पेंसर इनिशियल सेल कहते हैं, इसीलिए इसे सस्पेंसर इनिशियल सेल कहते हैं, क्योंकि इससे आगे चले क्या बनेगा, सस्पेंसर बनेगा। आप देखो इस सस्पेंसर का काम इतना ही है, मतलब काम क्या है, इसका डेवलपमेंट इतना ही है। अब इससे आगे चल के इसका डेवलपमेंट नहीं होगा, पूरा डेवलपमेंट किसका होता है, इस टर्मिनल सेल का होता है, सही है। पूरा डेवलपमेंट किसका होता है, इस टर्मिनल सेल का होता है। मतलब आगे चल के जो एम्ब्रियो फॉर्म करने का काम है ना, वो कौन करेगा, ये टर्मिनल सेल ही करेगा, ठीक है। आगे चल के एम्ब्रियो फॉर्म कौन करेगा, टर्मिनल सेल ही करेगा। तो सस्पेंसर का इतना ही फंक्शन है, ठीक है। सस्पेंसर जो था यहीं तक था, इससे आगे क्या होगा, ध्यान सुनेंगे। अब इसमें टर्मिनल सेल का जो डेवलपमेंट है वो स्टार्ट हो जाएगा। तो सबसे पहले टर्मिनल सेल का ऐसे गोले से सेल फॉर्म हो जाते हैं, ऑरेंज से दिखाते हैं, टर्मिनल सेल का बहुत सारे डिवीजन होता है और ये सारे सेल्स ना ऐसे गोले में आ जाते हैं, राउंड राउंड फॉर्म कर लेते हैं, समझ रहे हो? कुछ ऐसा राउंड सा स्ट्रक्चर फॉर्म हो जाता है, ठीक है। दिख रहा है क्या? राउंड राउंड कुछ ऐसा स्ट्रक्चर फॉर्म हो जाता है, ठीक है। इसे हम देखो ये ग्लोब जैसा स्ट्रक्चर बन जाता है। किससे बना हुआ है ये? ये टर्मिनल सेल से बना हुआ है, ठीक है। इस ये एक टाइप का एम्ब्रियो है, इसे हम लोग कहते हैं globule embryo, globule embryo. Globule embryo मतलब क्यों? क्योंकि ये जो एम्ब्रियो है ये किस शेप का है? राउंड शेप का है, इसीलिए साइंटिस्टों ने इसका नाम सिंपल सा रख दिया, दैट इज ग्लोब्यूल एम्ब्रियो। फिर आगे चल के, आगे चल के ये जो ग्लोब्यूल एम्ब्रियो है ना, ये हार्ट शेप का साइज ले लेता है, ठीक है, हार्ट का, हार्ट का शेप ले लेता है। देखो इसमें कोई चेंजेस नहीं आएंगे, ये अभी भी वैसे ही रहेंगे, सस्पेंसर में कोई चेंजेस नहीं आएंगे, ठीक है। लेकिन अभी जो ग्लोब्यूल एम्ब्रियो था वो आगे चल के हार्ट का ये ले लेता है, शेप ले लेता है, ठीक है। तो कैसा रहेगा हार्ट का शेप? कुछ देखो मैं बनाने का ट्राई कर रहा हूं हार्ट, ठीक है, दिख रहा है? ऐसा उल्टा हार्ट दिख रहा है, दिख रहा है क्या? ऐसा उल्टा हार्ट दिख रहा होगा आप लोग को, ठीक है। अगर नहीं दिख रहा होगा तो देख लेना, अपने हिसाब से एक बार बना लेना, ठीक है। तो कुछ ऐसा सा स्ट्रक्चर फॉर्म हो जाता है, कुछ ऐसा सा एक हार्ट शेप आपका एम्ब्रियो फॉर्म हो जाता है। इस स्ट्रक्चर को, इस, इस देखो इसको तो अभी भी हम लोग सस्पेंसर ही बोलेंगे, लेकिन इस स्ट्रक्चर को इसे हम लोग कहेंगे हार्ट, हार्ट की स्पेलिंग गलत हो जा रही है, हार्ट शेप एम्ब्रियो, सही है, समझ में आ गई बात, ठीक है। सो ये आपका ग्लोब्यूल एम्ब्रियो था। देखो एकदम सिंपल है, ज्यादा कुछ नहीं है। एक आपका टर्मिनल सेल था, टर्मिनल सेल सबसे पहले से गोले गोले सेल बनाता है, ठीक है, गोले गोले स्ट्रक्चर में सेल बनाता है, इसे हम लोग क्या बोलते हैं, दैट इज ग्लोब्यूल एम्ब्रियो। और इस ग्लोब्यूल एम्ब्रियो आगे चले क्या बनाता है, एक हार्ट शेप का एम्ब्रियो बना लेता है, सही है। अब इस हार्ट शेप से, हार्ट शेप के एम्ब्रियो से आगे चल के एक पूरा का पूरा दैट इज मैच्योर एम्ब्रियो बनने वाला है। उसका शेप कैसा होगा? उसका शेप एक बटरफ्लाई की तरह होता है। दिखाता हूं मैं आप लोग को। ये इतना समझ में आ गया, ठीक है, ये इतना समझ में आ गया। चलो इसका शेप कुछ इस तरीके का होता है, कुछ ये वाला थोड़ा ज्यादा ही अजीब बन गया है, कुछ इस टाइप के शेप का होता है, ठीक है, कुछ इस टाइप का शेप का स्ट्रक्चर बन जाता है। और अभी भी आपका जो सस्पेंसर है ना वो यहां पे ऐसे लगा रहता है। ये सिर्फ और सिर्फ क्या करता है पता है, ये सिर्फ और सिर्फ इस एम्ब्रियो को एक शेप देता है, एक जगह देता है जिस यहाँ पे ये एक जगह पे स्टैंड रहे, ठीक है। तो सस्पेंसर का सिर्फ इतना ही काम है कि ये एम्ब्रियो को स्टैंड दे, ठीक है, ये एम्ब्रियो क्या दे, स्टैंड दे। अब ये जो एम्ब्रियो है, जो इस शेप का एम्ब्रियो है, इसे हम लोग कहेंगे दैट इज मैच्योर एम्ब्रियो, इसे हम लोग क्या कहेंगे, एक मैच्योर एम्ब्रियो बन गया है, ठीक है, this is the mature embryo. अब इसके कुछ एक्सेस हम लोग को दिख रहे हैं, कुछ साइड्स हम लोग को दिख रहे हैं, तो उसके हमें नेमिंग करनी पड़ेगी, सही है, नेमिंग तो पता होना चाहिए हम लोग को। तो ये जो दो आपको पंख पंख जैसे बड़े बड़े दिख रहे हैं ना, बटरफ्लाई के जो बड़े बड़े पंख दिख रहे हैं, इसे हम लोग कहते हैं कॉटिलिडॉन। इसे हम लोग क्या कहते हैं, कॉटिलिडॉन। तो ऑब्वियसली आपको यहाँ पे दो कॉटिलिडॉन दिख रहे होंगे, ठीक है, दो कॉटिलिडॉन दिख रहे होंगे, मतलब ये जो सीड है ये डाइकॉटिलिडॉन्स का है, डाइकॉटिलिडॉन वाले प्लांट का है, ठीक है, डाइकॉटिलिडॉन वाले प्लांट का, ठीक है। डाइकॉटिलिडॉन वाले प्लांट मतलब क्या, जैसे आप लोग का, आप लोग ने मटर देखा होगा, ठीक है, वो दो पार्ट में डिवाइड हो जाता है। ऐसे कोई भी सीड जो दो पार्ट में डिवाइड हो जाए उसे हम लोग डाइकॉटिलिडॉन बोलते हैं। जैसे चना हो गया, ठीक है, जो दो पार्ट में डिवाइड हो जाए उसे हम लोग क्या बोलते हैं, that is dicotyledon. तो ये डाइकॉटिलिडॉन वाले प्लांट का सीड का फॉर्मेशन है। तो एक साइड ये कॉटिलिडॉन, एक साइड का ये कॉटिलिडॉन मिलकर क्या बनते हैं, डाइकॉटिलिडॉन। क्लियर है, समझ में आ गया, समझ में आ गया। अब इसके जो नीचे वाला स्ट्रक्चर है, ये वाला जो स्ट्रक्चर है, ठीक है, हमेशा याद रखना सस्पेंसर से अपोजिट, सस्पेंसर से अपोजिट ये वाला जो स्ट्रक्चर है इसे हम लोग कहते हैं प्लिम्यूल, प्लिम्यूल, ठीक है। और प्लिम्यूल से ही आगे चल के शूट का फॉर्मेशन होगा बच्चों। शूट क्या होती है, जैसे फॉर एग्जांपल एक आपका प्लांट है, या आपका ऑयल का सरफेस, ग्राउंड का सरफेस है, ठीक है, यहां से एक प्लांट होगा, यहां से प्लांट होगा, तो और इसके नीचे यहां से क्या है, इसके रूट्स है, ठीक है। तो प्लांट के सॉइल के ऊपर वाला जो पार्ट होता है ना, ये वाला पार्ट, इसे हम लोग शूट कहते हैं, और इसके नीचे वाले पार्ट को हम लोग रूट कहते हैं। ये आप लोग ने लोअर स्टैंडर्ड में पढ़ा होगा, ठीक है। सो इसे हम लोग कहते हैं शूट वाला स्ट्रक्चर, ये शूट वाला पार्ट और ये वाला क्या है, रूट वाला पार्ट। तो ये जो शूट वाला स्ट्रक्चर है इसका डेवलपमेंट कौन करता है, ये प्लिम्यूल वाला पोर्शन करता है। मतलब इस प्लिम्यूल से आगे चले क्या बनेगा, शूट बनेगी। और ये जो ये वाला स्ट्रक्चर है, ठीक है, इस एंड वाला स्ट्रक्चर है, इसे हम लोग कहते हैं रेडिकल, और इस रेडिकल से आगे चले क्या बनेगा, रूट बनेगा। समझ में आई बात? तो ऐसे याद रख लेना, आर से रेडिकल, are से रूट, ठीक है, जिससे आपको समझ में आ जाएगा कि रेडिकल से क्या बनेगा, रूट बनेगा, और उसके सामने क्या है, प्लिम्यूल, तो प्लिम्यूल से क्या बनेगा, शूट का फॉर्मेशन होगा। समझ में आई बात? और ये जो एक्सिस है, ध्यान सुनो, ये जो बीच वाली एक्सिस दिख रही है आप लोग को, ये वाली एक्सिस, ठीक है, इसे हम लोग बोलते हैं एम्ब्रियोनल एक्सिस। इसे क्या कहते हैं हम लोग, इस एक्सिस को हम लोग क्या कहते हैं, एम्ब्रियोनल एक्सिस। क्लियर है, ठीक है। सो ये एक स्ट्रक्चर है आपके मैच्योर सीड का, ठीक है, मैच्योर सीड का ये पूरा का पूरा स्ट्रक्चर है, जिसके अंदर क्या क्या होता है, दो आपके कॉटिलिडॉन है, एक कॉटिलिडॉन यहाँ पे, एक कॉटिलिडॉन यहाँ पे, ये डाइकॉट का प्लांट है, सही है, तो एक कॉटिलिडॉन यहाँ पे, एक कॉटिलिडॉन यहाँ पे, ये आपका सस्पेंसर सेल अभी भी लगा हुआ है, तो सस्पेंसर सेल के पास वाला जो पोर्शन है इसे हम लोग क्या कहते हैं, रेडिकल, जिससे आगे चल के रूट का फॉर्मेशन होता है, और इसके अपोजिट साइड में यहाँ पे क्या होता है, प्लिम्यूल, जिससे आगे, जिससे आगे चले क्या फॉर्म होता है, शूट का फॉर्मेशन होता है। क्लियर है, जिससे आगे चले क्या फॉर्म होता है, शूट का फॉर्मेशन होता है। और ये जो एक्सिस है, बीच की जो एक्सिस है, इसे हम लोग क्या बोलते हैं, that is एम्ब्रियोनल एक्सिस। क्लियर है, समझ में आ गया? सो आई होप आप लोगों को इतनी चीजें समझ में आ गई होंगी, ठीक है, इतनी चीजें समझ में आ गई होंगी। तो डेवलपमेंट समझा, ठीक है, डेवलपमेंट समझा, एक बार वापस देख लो। ये आपका एक सेल था यहाँ पे, ठीक है, पहले एक सेल था, तो ये एक सेल दो सेल में बनता है, एक बेजल सेल और suspensor initial cell. Basal cell से आगे चले क्या फॉर्म होगा, सस्पेंसर, और टर्मिनल सेल से आगे चले क्या फॉर्म होगा, एम्ब्रियो, सही है। टर्मिनल सेल से आगे चले क्या फॉर्म होगा, एम्ब्रियो, इसीलिए इसे एम्ब्रियोनल इनिशियल सेल भी कहते हैं, सही है। अब देखो यहाँ पे मैंने पढ़ाया आप लोग को कि ये जो दो सेल ले लिया, एक आपका बेजल सेल, एक आपका टर्मिनल सेल। बेजल सेल से आगे चल के छह से सात, छह से दस सेल बनते, ठीक है, छह से लेके दस सेल के बीच में, बीच में यहाँ पे बेजल सेल का फॉर्मेशन होता है और इन स्ट्रक्चर को हम लोग सस्पेंसर बोलते हैं। और इसके नीचे जो आपका टर्मिनल सेल है वो सबसे पहले से गोला आकार में कुछ स्ट्रक्चर फॉर्म करता है, इसे हम लोग ग्लोब्यूल एम्ब्रियो बोलते हैं। और फिर ये हार्ट शेप का एम्ब्रियो फॉर्म करता है, जिसे हम लोग क्या बोलते हैं, that is heart shape embryo. और नेक्स्ट नेक्स्ट पेज पे क्या हो जाता है, मतलब नेक्स्ट टाइम पे क्या हो जाता है, ये जो एम्ब्रियो है कुछ इस टाइप का शेप ले लेता है, ठीक है। इसमें ये वाला जो पार्ट है इसे हम लोग कॉटिलिडॉन बोलते हैं। तो एक आपका ये कॉटिलिडॉन, एक आपका ये कॉटिलिडॉन, तो ये जो प्लांट है ये डाइकॉटिलिडॉन का है, सही है। जिसमें आपका जो सस्पेंसर सेल वाला पार्ट है, सस्पेंसर सेल के पास वाला पार्ट है, इसे हम लोग रेडिकल बोलते हैं, जिससे आगे चल के रूट का फॉर्मेशन होगा। और इसके सामने वाला जो पार्ट है जिसे हम लोग प्लूम्यूल बोलते हैं, जिससे आगे चल के शूट का फॉर्मेशन होगा। और जिन एक्सिस पे ये कनेक्टेड है, इस एक्सिस को हम लोग क्या बोलते हैं, that is embryonal axis. Clear है, समझ में आ गया? सो यही है, यही है आपका मैच्योर एम्ब्रियो, ठीक है, यही है आपका मैच्योर एम्ब्रियो। समझ में आई बात? आई होप आप लोगों को इतनी चीज समझ में आ गई होगी। तो आप लोग ने डाइकॉटिलिडॉन का तो देख लिया कि डाइकॉटिलिडॉन में कैसा एम्ब्रियो रहता है, ठीक है, कैसा उसका स्ट्रक्चर रहता है। आप मोनोकॉट की बात कर लो, लगे हाथ बात कर ही रहे हैं तो मोनोकॉट की बात कर लो। मोनोकॉट मतलब क्या कि जहां पे सिर्फ और सिर्फ कितना एक्सिस कॉटिलिडॉन रहेगा, एक, तो ये आपकी एम्ब्रियोनल एक्सिस, ठीक है, ये आपकी एम्ब्रियोनल एक्सिस और ये आपका एक कॉटिलिडॉन। समझ में आ रही बात? तो ये आपका एक कॉटिलिडॉन और ये आपका क्या है, एम्ब्रियोनल एक्सिस। तो बना दे, ये आपका एम्ब्रियोनल एक्सिस है। अब देखो इसमें एक नई बात है, ध्यान सुनेंगे, इसमें एक नई बात है कि जो मोनोकॉट के कॉटिलिडॉन्स होते हैं, ठीक है, मोनोकॉट के कॉटिलिडॉन्स होते हैं उसे हम लोग स्कूटेलम कहते हैं, ठीक है। मोनोकॉट के कॉटिलिडॉन्स को हम लोग क्या बोलते हैं, स्कूटेलम। देखो यहाँ पे मैंने लिखा हुआ है, that is cotyledon of the monocot is known as scutel, scutellum, ठीक है। इसका मतलब ये वाला जो पोर्शन है मोनोकॉट का, इसे हम लोग क्या कहेंगे, स्कूटेलम, ठीक है। ये भी आपका कॉटिलिडॉन ही है, लेकिन आपके बुक में एक नया नाम दिया, अब मैं कुछ नहीं कर सकता यार, साइंटिस्टों ने इसका नाम दे दिया स्कूटेलम। तो मोनोकॉट का जो कॉटिलिडॉन होगा उसे हम लोग क्या कहेंगे, स्कूटेलम। बाकी चीजें वही है, वो ये भी आपका क्या है, एम्ब्रियोनल एक्सिस, ये आपका एम्ब्रियोनल एक्सिस है, ठीक है, एम्ब्रियोनल, थोड़ा साइड में लिख देते हैं।
एम्ब्रियोनल एक्सिस, सही है, एम्ब्रियोनल एक्सिस। उसके बाद इसके नीचे, इसके नीचे यहां वाला जो स्ट्रक्चर होगा ये प्लूम्यूल बनाएगा, इसे हम लोग प्लूम्यूल कहेंगे क्योंकि आगे चल के इससे शूट का फॉर्मेशन होगा। ये प्लूम्यूल है, ठीक है, और ये वाला जो पोर्शन है ये रेडिकल है, अभी मैंने आप लोग को बताया। अब देखो मोनोकॉट्स के अंदर एक एक्स्ट्रा प्रोडक्ट, एक एक्स्ट्रा चीज दी हुई है, ठीक है, एक एक्स्ट्रा चीज दी हुई है। देखो इनसे आप एक कॉटिलिडॉन छीन लिए ना, तो अगर आप किसी चीज से कुछ चीज छीनोगे तो कुछ तो उसको एक्स्ट्रा दोगे ना। तो नेचर ने इससे, नेचर, नेचर ने इससे एक कॉटिलिडॉन छीना है, लेकिन इसको एक्स्ट्रा एक प्रोटेक्शन दिया हुआ है। तो हमेशा याद रखो कि मोनोकॉट्स के रेडिकल वाले एंड पे और प्लूम्यूल वाले एंड पे एक एक्स्ट्रा कैप प्रेजेंट होती है। यहां से यहां पे हमेशा याद रखना, मोनोकॉट के यहां पे एक एक्स्ट्रा कैप प्रेजेंट होगी, ठीक है, ओके। हमेशा याद रखना इस वाले स्ट्रक्चर पे, इस वाले स्ट्रक्चर पे रेडिकल पे और प्लूम्यूल पे एक एक्स्ट्रा कैप प्रेजेंट होती है, किसके अंदर, मोनोकॉट्स के अंदर, ठीक है, किसके अंदर, मोनोकॉट्स के अंदर। इन कॉट्स को हम लोग, इस कैप को हम लोग क्या बोलते हैं, तो जो कैप, जो कैप रेडिकल के पास प्रेजेंट होती है उसे हम लोग कहते हैं कोलियोराइजा। क्या कहते हैं इसे हम लोग, कोलियोराइजा, ठीक है। और जो कैप प्लूम्यूल के पास प्रेजेंट होती है उसे हम लोग कहते हैं कोलियोप्टाइल, ठीक है। समझ में आई बात, समझ में आई बात, ठीक है। तो इसे कैसे याद रखना है, देखो कोलियोराइजा, तो राइजा में आर लगा हुआ है, ठीक है, तो आर से राइजा, आर से रेडिकल, ऐसे याद रख लो, ठीक है। कोलियोप्टाइल में पी लगा हुआ है, तो पी से कोलियोप्टाइल और पी से आपका प्लूम्यूल, ऐसे याद रख लो, सही है, समझ में आई बात। तो ऐसे याद रखने के तरीके हैं, समझ में आई बात। तो मोनोकॉट में हमेशा याद रखना है कि एक एक्स्ट्रा कवरिंग प्रेजेंट होती है मोनोकॉट्स के एम्ब्रियो के पास, ठीक है। ये कवरिंग आपके डाइकॉट्स में प्रेजेंट नहीं होगी, ठीक है, ये कवरिंग आपके डाइकॉट्स में प्रेजेंट नहीं होगी, इतनी बात हमेशा ध्यान में रखेंगे। और मोनोकॉट्स के पास दो एक्स्ट्रा कवरिंग है, उसका नाम क्या है, या तो एक कोलियोप्टाइल और एक कोलियोराइजा। कोलियोप्टाइल कहां प्रेजेंट है, प्लूम्यूल वाले सेक्शन पे, और कोलियोराइजा कहां प्रेजेंट है, रेडिकल वाले सेक्शन पे, ठीक है। आर से रेडिकल, are से राइजा, इसे याद कर लेना, सही बात है। सो I hope आप लोगों को इतनी चीजें समझ में आ गई होंगी। अब नेक्स्ट क्या है, नेक्स्ट हम लोग को पढ़ना है सीड के बारे में। अब देखो सीड क्या है, सीड समझ में आ गया ना, सीड समझ में आ गया ना। एक आपका ओव्यूल है, इस ओव्यूल के अंदर क्या प्रेजेंट है, ऊपर ऐसे सस्पेंसर सेल, कितने, 6 से 10, और इसके नीचे ऐसे एम्ब्रियोनल एक्सिस और ऐसे दो कॉटिलिडॉन। इसी को हम लोग क्या बोलते हैं, सीड, ठीक है। इसके ऊपर एक एक्स्ट्रा कवरिंग है, इसका जो इंटीग्यूमेंट की कवरिंग है वो आगे चल के सीड कोट फॉर्म कर लेगी। इसी चीज को हम लोग क्या बोलते हैं, that is seed, ठीक है। इसी चीज को हम लोग क्या बोलते हैं, सीड। अब देखो सीड ना दो प्रकार के होते हैं बच्चों, ठीक है। सीड क्या होते हैं, दो टाइप्स के होते हैं। ऐसे सीड, ध्यान से सुनोगे, ऐसे सीड, अब देखो तुम लोगों को समझाता हूं मैं, मैंने क्या बताया था कि जब एंडोस्पर्म फॉर्म हुआ था तो वो किसके लिए फॉर्म हुआ था, that is आपके जाइगोट के डेवलपमेंट के लिए जब जाइगोट बड़ा होगा तो उसे न्यूट्रिशन देगा, ठीक है। जब जाइगोट बड़ा होगा तो उसे क्या देगा, न्यूट्रिशन देगा, इसीलिए आपका एंडोस्पर्म का फॉर्मेशन हुआ था। तो कभी-कभी ऐसा होता है ना बच्चों कि सीड के फॉर्मेशन के बाद, मतलब सीड के अंदर जब एम्ब्रियो का फॉर्मेशन होता है ना, तो एंडोस्पर्म आगे चल के डीजनरेट हो जाता है, ठीक है। कुछ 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 प्लांट्स के अंदर ऐसा होता है कि जो आपका सीड है, सीड के अंदर मोस्टली, ठीक है, सीड के अंदर मोस्टली जो आपका एंडोस्पर्म है वो क्या हो जाता है, डीजनरेट हो जाता है, डीजनरेट हो जाता है। क्यों? क्योंकि अब उसके पास आ चुके हैं, that is, अब उसके पास एक बहुत ही अच्छी चीज आ जाती है जिसे हम लोग बोलते हैं कॉटिलिडॉन। तो अब न्यूट्रिशन देने का काम कौन करेगा, कॉटिलिडॉन्स करते हैं। तो इस कंडीशन में, इस कंडीशन में जनरली जो उसके अंदर का एंडोस्पर्म है ना वो डीजनरेट हो जाता है, ठीक है। उसके अंदर क्या हो जाता है, डीजनरेट हो जाता है। और ऐसा देखा जाता है कि जनरली जो डाइकॉटिलिडॉन्स के प्लांट होते हैं ना, उसके अंदर जो एंडोस्पर्म है वो डीजनरेट हो जाएगा, क्योंकि इनके पास दो कॉटिलिडॉन है, ठीक है। इसके पास यहाँ पे भी एक कॉट है, कॉटिलिडॉन है, और यहाँ पे भी कॉटिलिडॉन है, तो इसके पास न्यूट्रिशन देने के लिए ज्यादा स्ट्रक्चर है, सही है, ताकि ये इसको न्यूट्रिशन देता रहेगा एम्ब्रियोनल एक्सिस को और ये ग्रो करेगी। लेकिन अगर मैं मोनोकॉट्स की बात करूं, ठीक है, मोनोकॉट्स की बात करूं तो मोनोकॉट्स में सिर्फ और सिर्फ क्या प्रेजेंट होता है, एक ही, तो हटा देता हूं मैं, मोनोकॉट्स के अंदर सिर्फ एक ही कॉटिलिडॉन प्रेजेंट होता है, स्कूटेलम प्रेजेंट होता है, तो इसको यहाँ पे आ, ये न्यूट्रिशन देने के लिए ज्यादा स्ट्रक्चर फॉर्म नहीं होता, इसीलिए ऐसा देखा जाता है कि मोनोकॉट्स के अंदर एंडोस्पर्म का डेवलप, एंडोस्पर्म कभी भी गायब नहीं होते, ठीक है। वो किसके अंदर गायब होते हैं, हमेशा डाइकॉट्स के अंदर। ये बात हमेशा याद रखो, हमेशा याद रखो कि डाइकॉटिलिडॉन प्लांट में मोस्टली, ठीक है, कुछ कुछ एक्सेप्शन भी मिलेंगे, लेकिन मोस्टली अगर मैं बात करूं तो जो डाइकॉटिलिडॉन के प्लांट होंगे उनके अंदर आपको एंडोस्पर्म देखने के लिए नहीं मिलेंगे, लेकिन जो मोनोकॉट के प्लांट होंगे उसके अंदर आप लोग को एंडोस्पर्म देखने के लिए मिल सकते हैं, ठीक है। ऐसा मोस्टली देखा जाता है 95%, सही है। तो यहाँ पे उसी के ऊपर डेवलपमेंट हुई है। तो अगर किसी भी सीड के अंदर एंडोस्पर्म प्रेजेंट है तो उसे हम लोग कहेंगे that is albuminous plant, ठीक है, सॉरी एल्ब्यूमिनस सीड। समझ में आया? ऐसा सीड जिसके अंदर एंडोस्पर्म प्रेजेंट है, ठीक है, ऐसा सीड जिसके अंदर एंडोस्पर्म प्रेजेंट है, जिस भी सीड के अंदर एंडोस्पर्म प्रेजेंट होगा उसे हम लोग क्या कहेंगे, एल्ब्यूमिनस सीड, या फिर इसे आप एंडोस्पर्मिक सीड भी कह सकते हो। सही बात है। इसके एग्जांपल देखो, वीट, राइस, कोकोनट या फिर कैस्टर। अब देखो ये जितने भी एग्जाम्पल दिए हुए हैं ना, ये सारे मोनोकॉट है। ये क्या है, मोनोकॉट, देख रहे हो, ठीक है। तो ये मोनोकॉट है, इसलिए इनके पास सिर्फ और सिर्फ एक ही कॉटिलिडॉन होता है, एक ही स्कूटेलम होता है, इसलिए इनको न्यूट्रिशन देने के लिए ज्यादा कॉटिलिडॉन होते नहीं है ना। That's why इनके अंदर का जो एंडोस्पर्म है वो मरता नहीं है, वो एंडोस्पर्म इसके अंदर प्रेजेंट होता ही होता है, ठीक है। तो ऐसे सीड जिसके ऊपर एंडोस्पर्म प्रेजेंट होगा, सीड के सॉरी जाइगोट के फॉर्मेशन के बाद भी ऐसे सीड को हम लोग क्या बोलते हैं, that is albuminous seed. वहीं अपोजिट में एक्स एल्ब्यूमिनस सीड यानी नॉन नॉन एंडोस्पर्मिक सीड, मतलब क्या कि जिसके अंदर अपना जाइगोट फॉर्मेशन के बाद, ठीक है, जिसके अंदर जाइगोट फॉर्मेशन के बाद जो आपके एंडोस्पर्म है वो पूरी की तरह से डीजेनरेट हो चुके हैं। इसके एग्जांपल क्या है, that is pea plant, groundnut और बीन्स। देख रहे हो ना आप लोग, ये सारे के सारे डाइकॉट प्लांट है।
सारे के सारे कैसे हैं, डाइकॉट प्लांट है। और डाइकॉट प्लांट के अंदर जनरली आप लोग को एंडोस्पर्म देखने के लिए नहीं मिलेगा। I hope आप लोगों को इतनी चीज समझ में आ गई होंगी, इसका एक बार स्क्रीनशॉट जरूर से ले लेना, ठीक है। समझ में आई बात? आ जाओ नेक्स्ट पढ़ते हैं, डॉर्मेंसी मतलब क्या होता है। देखो डॉर्मेंसी मतलब क्या होता है, ध्यान से सुनो। डॉर्मेंसी का सिंपल सा मीनिंग है। अब देखो सीड का फॉर्मेशन हो गया, ठीक है, सीड का फॉर्मेशन करना सीख लिया हम लोग। तो सीड के फॉर्मेशन से लेके सीड के जर्मिनेशन तक, अब देखो क्या सीड का फॉर्मेशन होने के बाद तुरंत उसको ये मिल जाता है क्या, सॉइल मिल जाता है, वाटर मिल जाता है, तुरंत वो उग जाता है क्या? नहीं ना, वो फ्रूट के अंदर रहेगा। अब वो वेट करेगा कि उस फ्रूट को कोई खाए, तो जब कोई पर्सन उस फ्रूट को खाएगा तब उसको जाके फेंकेगा, ठीक है, उसके सीड को फेंकेगा। क्या पता कोई किसी ने सीड को डस्टबिन में फेंक दिया तो अब तो वो सॉइल के पास जा ही नहीं पाएगा। तो ये जो डॉर्मेंसी मतलब क्या होता है पता है, जब एक एम्ब्रियो फॉर्म हो जाता है तो एम्ब्रियो के फॉर्म होने से, ठीक है, फॉर्म होने से उसके जर्मिनेशन तक के बीच के जो टाइम को हम लोग क्या कहते हैं, डॉर्मेंसी। सही है। तो मैंने क्या बोला, स्टेट और time between the maturation and, ठीक है, मैच्योरेशन एंड जर्मिनेशन। मतलब जब एक सीड मैच्योर हो गया, मैच्योर कहां पे हुआ, जब यहां पे देखो सीड फॉर्म हुआ ना, यहाँ पे देखो ऐसा कुछ स्ट्रक्चर फॉर्म हो गया, तो ये आपका सीड मैच्योर हो गया। यहां से लेके जब तक वो सीड जर्मिनेट नहीं होता, ठीक है, यहां से लेके जब तक वो सीड जर्मिनेट नहीं होता उसके बीच के जो टाइम को, ठीक है, उसके बीच के जो टाइम को हम लोग क्या बोलते हैं, डॉर्मेंसी, ठीक है। और इस टाइम पे जनरली जो सीड्स होते हैं ना वो अपने अंदर का water, most of the water lose कर देते हैं। क्यों? क्योंकि देखो इनके अंदर की जो एक्टिविटी होती है, जो भी जितने भी मेटा काम होते हैं, जितने भी रिएक्शन होते हैं, वो सारे के सारे बंद हो जाते हैं। तो ये अपने आप को एक डॉर्मेंट स्टेट में रखते हैं, मतलब एकदम ऐसे स्टेट में रखते हैं जहां पे ये कुछ काम नहीं कर रहे। समझ में आई बात? तो इसीलिए इस टाइम पे जो सीड है उनके अंदर बहुत ही लेस अमाउंट ऑफ वाटर देखने के लिए मिलता है। आपकी बुक में एक एग्जांपल दिया हुआ है लुपिनस आर्किटेक्ट्स का, ठीक है। आ, इसके अंदर क्या हुआ पता है, साइंटिस्टों को इसका दस हजार साल पुराना सीड मिला, ठीक है, कितना, दस हजार साल पुराना सीड मिला। और जब साइंटिस्टों ने इसका दस हजार साल पुराना सीड को ये डाला, पानी डाला, उसके अंदर उसको ये किया, उगाया है, तो वापस से इसका प्लांट उग गया, ठीक है, समझ रहे हो? मतलब डॉर्मेंसी कितना ज्यादा हो सकता है। देखो सीड उस दस हजार साल पहले फॉर्म हो गया होगा, सीड का जो मैचुरेशन है वो दस हजार साल पहले हो गया होगा, लेकिन अभी तक उसका जर्मिनेशन नहीं हुआ था। तो जब दस हजार साल बाद साइंटिस्टों ने उसको उगाया ना, तो वो पेड़ उग गया। समझ में आई बात? मतलब दस हजार साल उसकी डॉर्मेंसी हम लोग बोल सकते हैं। तो डॉर्मेंसी बहुत ज्यादा भी हो सकती है। ऐसे कुछ एग्जाम्पल आपके बुक में दिए हुए हैं। क्लियर है, समझ में आ गया? ठीक है, तो I hope आप लोगों को इतनी चीज समझ में आ गई होंगी। अब लास्ट का एक टॉपिक है, ठीक है, लास्ट के कुछ टॉपिक्स है, कुछ नाम से वो आप लोग उसका मतलब आप लोगों को बताना है, that is apomixis, polyembryony और पार्थेनोकार्पी क्या होता है, ठीक है। देखो एकदम सिंपल है, नाम बहुत बड़े बड़े लेकिन मीनिंग एकदम सेम है। क्या है देखो, एक आपका फ्लावर है, फ्लावर के अंदर ये आपका ओव्यूल है, ठीक है, ओवरी के अंदर ये आपका ओव्यूल है। अब इस ओव्यूल के अंदर क्या प्रेजेंट होता है, ओव्यूल, ओव्यूल के अंदर क्या प्रेजेंट होता है, न्यूसेलस, आपको पता है, के अंदर क्या प्रेजेंट होता है, न्यूसेलस, सही है। और न्यूसेलस से आगे चले क्या बनेगा आपका, एम्ब्रियो सैक, ठीक है। एम्ब्रियो सैक, न्यूसेलस का कोई एक सेल, याद है लेक्चर नंबर थ्री, न्यूसेलस का कोई एक सेल बोलता है कि मुझे मम्मी बनना है, that is MMC बनती है ना वो। उसके बाद एमएमसी में आगे चल के बहुत सारे डेवलपमेंट होते हैं, फिर आगे चल के यहाँ पे क्या बनता है, एक एग सेल बनता है, सही है, एक एग सेल बनता है, और यहाँ पे सिनर्जिड्स बनते हैं, और यहाँ पे एंटीपोडल सेल बनते हैं, सही है, और यहाँ पे दो पोलर न्यूक्लियाई बनते हैं। अब देखो कभी कभी क्या होता है, ठीक है, कभी मोस्टली नॉर्मली क्या होता था कि यहाँ पे एक आपका एग सेल अपना मेल गैमेट आता था और मेल गैमेट आके इसको फर्टिलाइज करता था। लेकिन कभी कभी क्या होता है पता है, इस सेल के अंदर, इस एग सेल के अंदर ऐसा यह आता है, हम लोग बोल सकते हैं ऐसा चेंज आता है कि ये बिना किसी मेल गैमेट से फर्टिलाइज करे खुद ही जायगॉट का डेवलपमेंट शुरू कर देते। क्या बोला मैंने, ध्यान से सुनो। नॉर्मली क्या होता था कि आपका जो मेल गैमेट है वो आके इसको फर्टिलाइज करता था और तब जाके जायगॉट की फॉर्मेशन होती थी। लेकिन कभी-कभी, ठीक है, कभी-कभी कुछ केसेस में क्या होता है कि ये खुद ही जो मेल, जो फीमेल गैमेट है ना, ये फीमेल गैमेट खुद ही क्या करने लगती है, खुद का डेवलपमेंट स्टार्ट कर देती है, खुद के अंदर माइटोसिस पे माइटोसिस करना स्टार्ट कर देती है। और यहाँ पे बिना किसी मिक्सिंग के, देखो एपोमिक्सिस का मतलब क्या होता है, बिना मिक्सिंग के, ठीक है, तो बिना किसी मिक्सिंग, मिक्सिंग मतलब क्या, बिना किसी मेल गैमेट से मिक्स हुए यहाँ पे जायगॉट का फॉर्मेशन हो जाता है। क्या फॉर्म हो जाता है, जायगॉट का फॉर्मेशन हो जाता है। समझ में आ गई बात, ठीक है, क्या फॉर्म हो जाता है, जायगॉट का फॉर्मेशन। यहाँ पे जी एक्स्ट्रा लगा दिया, सही है, समझ में आ गया। तो इसी को हम लोग बोलते हैं एपोमिक्सिस। अब जायगॉट फॉर्म हुआ तो आगे चल के सीड भी फॉर्म हो जाएगा। तो ऐसा सीड, ठीक है, ध्यान से सुनो, ऐसा सीड फॉर्मेशन जो बिना किसी फर्टिलाइजेशन से हुआ है, सीड फॉर्मेशन ऐसा लिख दो, seed formation without fertilization, without fertilization मतलब जो फीमेल गैमेट था उसी ने खुद को क्या किया, डेवलप कर करके यहाँ पे जायगोट फॉर्म किया और जायगोट से क्या बना, सीड बना। तो एपोमिक्सिस का मतलब क्या हुआ, that is seed formation without fertilization, ठीक है, सीड फॉर्मेशन विदाउट फर्टिलाइजेशन। समझ में आ गया एपोमिक्सिस क्या होता है एकदम इजीली। अब समझो कुछ कुछ सेल्स में क्या होता है, देखो ये आपका क्या है, आपका एम्ब्रियो सैक है और इस एम्ब्रियो सैक के बाहर क्या प्रेजेंट है, न्यूसेलस। यहाँ पे बहुत सारे न्यूसेलस प्रेजेंट है। कभी कभी क्या होता है, इन न्यूसेलस के अंदर, ठीक है, इस न्यूसेलस के अंदर माइटोसिस होना शुरू हो जाता है, ठीक है, न्यूसेलस के अंदर माइटोसिस होना शुरू हो जाता है और ये माइटोसिस करते करते ना ऐसे एम्ब्रियो के अंदर आ जाते हैं, इस एम्ब्रियो के अंदर आ जाते हैं और सिर्फ एक नहीं, ऐसे बहुत सारे डेवलपमेंट होने लगते हैं, इसके अंदर ऐसे बहुत सारे डेवलपमेंट होने लगते हैं और ये ऐसे घुस घुस के एम्ब्रियो सैक को घुस घुस के इसके अंदर पेनिट्रेट कर जाते हैं, समझ में आ रही बात। और ऐसे बहुत सारे एम्ब्रियो फॉर्म, मतलब बहुत सारे जायगोट फॉर्म हो जाते हैं। तो यहाँ पे भी एक जायगोट फॉर्म हो जाएगा, यहाँ पे भी एक जायगोट फॉर्म हो जाएगा और यहाँ पे भी एक जायगोट फॉर्म हो जाएगा। समझ में आ रही बात। ऐसे कंडीशन को जहां पे बहुत सारे जायगोट फॉर्म हुए, क्या हुए, बहुत सारे जायगोट फॉर्म। अब देखो जायगोट से, जायगोट से आगे चले क्या फॉर्म होगा, एम्ब्रियो फॉर्म हो गया, मतलब इसके अंदर बहुत सारे एम्ब्रियो फॉर्म होंगे, ठीक है। ऐसे सीड्स के अंदर, ऐसे प्लांट्स के अंदर बहुत सारे एम्ब्रियो फॉर्म होंगे और बहुत सारे एम्ब्रियो फॉर्म होने से बहुत सारे सीड्स फॉर्म होंगे, सही है, समझ में आ रही बात? तो ऐसे कंडीशन को हम लोग कहते हैं पॉली एम्ब्रियोनी। पॉली एम्ब्रियोनी मतलब क्या, बहुत सारे एम्ब्रियो फॉर्म हो जाना और उस बहुत सारे एम्ब्रियो से आगे चल के बहुत सारे सीड्स फॉर्म हो जाना। जैसे आप लोग ने पपाया देखा होगा, ठीक है, तो पपाया के अंदर बहुत सारे सीड्स फॉर्म हो जाते हैं ना, काफी सारे सीड्स उसके अंदर रहते हैं, तो वो पॉली एम्ब्रियोनी का शिकार है, ऐसा आप, आप लोग बोल सकते हो, सही है। इसके अंदर मल्टी जाइगोट्स फॉर्म हो गए हैं, उससे आगे चल के बहुत सारे क्या फॉर्म हो गए हैं, एम्ब्रियो फॉर्म हो गए। क्लियर है, समझ में आ गया? सो I hope आप लोग को पॉली एम्ब्रियोनी भी समझ में आ गया, आप लोग को एपोमिक्सिस भी समझ में आ गया। अब लास्ट अपना क्या है, that is parthenocarpy, ठीक है। पार्थिनोकार्पी भी देखो एकदम सिंपल है, पार्थिनोकार्पी एकदम सिंपल है। ये आपका ओव्यूल है, ठीक है, ये आपका ओव्यूल है और इस ओव्यूल में बाहर क्या प्रेजेंट है, ओवरी प्रेजेंट है, सही है ना। यहाँ पे ओवरी रहता है, स्टाइल होता है, यहाँ पे स्टिग्मा होता है, सही है। तो क्या होगा, इसमें किसी दूसरे एंजाइम के इन्फ्लुएंस में, ध्यान ध्यान सुनो क्या बोल रहा हूं मैं, इस ओवरी में, ठीक है, ओव्यूल की बात नहीं हो रही अब, इस ओवरी में, इस ओवरी में किसी दूसरे एंजाइम के इन्फ्लुएंस में ये ओवरी खुद को डायरेक्टली कन्वर्ट कर लेता है फ्रूट के अंदर। क्या बोल रहा हूं मैं, ये जो ओवरी है, ये वाला पोर्शन, ये वाला पोर्शन, ये जो ओवरी है ना, इस ओवरी में कुछ एंजाइम के एक्शन की वजह से, ठीक है, कुछ एंजाइम के इफेक्ट की वजह से ये ओवरी डायरेक्टली, ये जो ओवरी है ये डायरेक्टली कन्वर्ट हो जाता है किसके अंदर, फ्रूट के अंदर, ठीक है। इसके अंदर कोई भी फर्टिलाइजेशन नहीं होती, ठीक है, इसके अंदर कोई भी फर्टिलाइजेशन नहीं होता। ऐसा हम लोग लिख सकते हैं fruit formation without fertilization, without fertilization. तो आप देखो अगर फर्टिलाइजेशन नहीं हुई है, मतलब इसके अंदर मेल गैमेट फीमेल गैमेट से कुछ हुआ ही नहीं है, तो इसके अंदर सीड का कभी भी फॉर्मेशन नहीं होगा, इसके अंदर सीड का फॉर्मेशन कभी भी नहीं होगा। ऐसे कंडीशन को हम लोग पार्थिनोकार्पी कहते हैं। समझ में आया? पार्थिनोकार्पी मतलब, मतलब ऐसी कंडीशन, ऐसी कंडीशन जहां पे जो जो आपका ओवरी है वो डायरेक्टली फ्रूट में कन्वर्ट हो जाए, उसके अंदर कोई भी फर्टिलाइजेशन ना हो। अब देखो ये दोनों में बहुत ही डिफरेंस है, हाँ, बच्चे कंफ्यूज जाते हैं कि यहाँ पे सर फ्रूट को फ्रूट सीड फॉर्मेशन हुआ है बिना फर्टिलाइजेशन के और यहाँ पे फ्रूट फॉर्मेशन हुआ बिना फर्टिलाइजेशन के। इसके अंदर आपका सीड फॉर्म होगा क्योंकि यहाँ पे सीड फॉर्म हो रहा है ना बच्चों, किससे सीड फॉर्म हो रहा है, आपका जो फीमेल गैमेट है वही तो एम्ब्रियो बना रहा है, वही तो आगे चल के जाइगोट बना रहा है, सही है। तो जाइगोट से आगे चल के फ्रूट फॉर्म सीड फॉर्म होगा, तो इस कंडीशन में सीड फॉर्म होता है, सही है। लेकिन यहाँ पे सीड फॉर्म नहीं होता, क्यों? क्योंकि यहाँ पे जो फीमेल मेल गैमेट होगा उसका कोई तो सीन ही नहीं है ना, जो आपका बाहर की ओवरी है यही ओवरी डायरेक्टली कन्वर्ट हो जा रही है किसके अंदर, फ्रूट में, ठीक है। तो इस चीज को हम लोग क्या बोलते हैं, that is parthenocarpy. समझ में आई बात? तो I hope आप लोग को ये सारे जो वर्ड्स है वो भी क्लियरली समझ में आ गए होंगे। एपोमिक्सिस क्या होता है, पॉलीएम्ब्रियोनी क्या होता है और पार्थिनोकार्पी क्या होता है। एक बार वापस रिवाइंड करके देख लेना, आप लोग को अच्छे से समझ में आ जाएगा। क्लियर है? सो आई होप आप लोग को ये लेक्चर वीडियो पसंद आया होगा, आप लोग को मजा आया होगा पढ़ने में, सही है। और इसी के साथ साथ हमारा जो लेसन है, पहला लेसन न्यू बैच का, वो भी क्या हो चुका है, खत्म हो चुका है। तो हमारे फर्स्ट बैच का फर्स्ट लेसन भी ऑलरेडी खत्म हो गया इस लेक्चर के साथ साथ। क्लियर है? सो आई होप आप लोग को ये लेसन पढ़ने में बहुत मजा आया होगा मेरे साथ, ठीक है। सो नेक्स्ट लेक्चर से हम लोग न्यू लेसन स्टार्ट करने वाले हैं, that is second lesson, that is reproduction in lower and higher animals की हम लोग बात करेंगे वहां पे, सही है। सो आई होप आप लोग को मजा आया होगा आज के लेक्चर में। वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक जरूर से कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर दो अगर नए आए हो तो, अपने सारे दोस्तों तक क्या कर देना है, सबको शेयर भी करना है, ठीक है। चलेगा, समझ में आ गया। सो यहीं पे मैं वीडियो को एंड करता हूं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए कीप स्टडिंग।